नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपके अपने शुभचिंतक वीना शर्मा। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सूर्य ग्रहण 25 अक्टूबर को है, मंगलवार को। अब की बार जो दीपावली आ रही है वो सूर्य ग्रहण को साथ लेके आ रही है, यानी कि सूर्य ग्रहण और दीपावली एक साथ पड़ रहे हैं। ऐसा बहुत कम होता है, लेकिन अब की बार ऐसा हो रहा है। और सूर्य ग्रहण पूरे, यानी कि पूरे विश्व में जो लगेगा, यानी कि हमारे भारत में तो अलग से दिखाई दे देगा, वो अलग टाइम रहेगा, लेकिन पूरे विश्व में जो लगने का टाइम है वो रहेगा इसका दोपहर में दो बजकर तीस मिनट से शुरू होकर शाम के छः बजकर तीस मिनट तक रहेगा। और हमारे भारत में जो दो घंटे रहेगा ये इसका प्रभाव रहेगा, वो रहेगा चार बजकर पंद्रह मिनट से शाम को शुरू हो जाएगा और छः बजकर पंद्रह मिनट पर इसकी समाप्ति हो जाएगी। ये सूर्य ग्रहण का प्रभाव रहेगा हमारे भारत में, जो कि वैसे सूर्य ग्रहण देखिए कहीं दिखाई दे ना दे, लेकिन सूर्य सभी का एक ही है और उसका प्रभाव हर जीव पर पड़ता ही पड़ता है। ऐसे नहीं है कि मनुष्यों पर ही पड़ता है, पशु पक्षियों, पेड़ पौधों, जो सजीव चीज़ें हैं उन सब पर सूर्य ग्रहण का, चंद्र ग्रहण का प्रभाव पड़ता है। तो सूर्य ग्रहण का प्रभाव जो हमारा विशेष टॉपिक है कि बच्चों के विवाह पर कोई दोष ना बने, विवाह दोष ना बन जाए, क्योंकि वैसे ही बच्चों के विवाह लेट हो रहे हैं। वीडियो ही उन माता-पिता के लिए होता है, उन बच्चों के लिए जो विवाह की देरी को झेल रहे हैं। विवाह की देरी करवा रहे होते हैं राहु, केतु, शनि, मंगल, सूर्य, ये क्रूर ग्रह जो होते हैं यही करवा रहे होते हैं। सूर्यदेव हालांकि देव ग्रह हैं, लेकिन फिर भी ये सख्त होते हैं और इनका दोष भी लगता ही लगता है। तो ऐसे में जब सूर्यदेव खुद प्रभावित हैं, परेशान है इन सूर्य राहु और केतु से, तो आपके जीवन पर कैसे ना पड़ेगा, सभी जीवों के जीवन पर प्रभाव इसका पड़ेगा। और विशेष तौर से जो बच्चों के विवाह अटके हुए हैं उनके विवाह दोष और ना बन जाएं और ज़्यादा उन पर आ, उनकी कुंडली में दोष ना बन जाए, विवाह के लिए देरी ना हो जाए, इसके लिए आपको बता रही हूँ कि इस उपाय को ज़रूर करें। और ये उपाय भी माता-पिता कर सकते हैं, माँ कर सकती है, बिल्कुल उनको करना चाहिए ताकि बच्चों के विवाह दोष ना बने। और बच्चे खुद करना चाहते हो तो बच्चे खुद भी करें, सारे दोष इससे समाप्त होंगे। बहुत आसान सा उपाय है, कोई ज़्यादा खर्चीला नहीं है कुछ भी। आपको बता रही हूँ, आप सूर्य ग्रहण शुरू हो उससे पहले इस सामग्री को इकट्ठा कर लीजिएगा। एक मुट्ठी, सिर्फ और सिर्फ एक मुट्ठी साबुत काले उड़द होने चाहिए आपके पास। मैं आपको कुछ भी ज़्यादा सामग्री नहीं बताने वाली हूँ ऐसी कि आप इतनी सारी सामग्री इकट्ठा करते करते थक जाएं, परेशान हो जाएं। सिर्फ एक मुट्ठी साबुत काले उड़द और एक मुट्ठी मसूर की लाल दाल मंगलवार के दिन लग रहा है ना, इसलिए। और वैसे भी मंगल के मंगलवार वैसे मंगल खुद भी बहुत सख्त और क्रूर होते हैं, इसलिए मंगल दोष भी बच्चों पर होता होगा तो वो भी दूर होगा। काले तिल, जैसे कि मैंने आपने शुरू में देख लिया होगा, एक मुट्ठी काले तिल, सिर्फ और सिर्फ एक मुट्ठी काले तिल और एक मुट्ठी ही सफ़ेद तिल। ये सामग्री आप ग्रहण शुरू हो उससे पहले इकट्ठी कर लीजिएगा, मंगलवार के दिन सुबह में जब ग्रहण शुरू ना हुआ हो ये चीज़ें इकट्ठी करें। उसके बाद से आपको लेनी होगी एक मुट्ठी ही पीली दाल, चने की दाल जो कि आपके घर में होती है। मुझे लगता है ये सारी चीज़ें आपके घर में, आपके किचन में ही हैं। लगभग आपको कोई भी चीज़ एक आध लेनी बाज़ार से लानी पड़े, अन्यथा सारी चीज़ें आपको घर में ही मिल जाएंगी, आपको ज़्यादा परेशानी नहीं आएगी। और मदर के लिए, मदर लोगों को मैं निवेदन करूँगी, बच्चे पास में रहते हों चाहे ना रहते हों, दोनों ही कंडीशन में आप इस उपाय को कर सकते हैं। और दोनों ही कंडीशन बताने वाली हूँ, video के लास्ट तक जुड़े रहिएगा कि बच्चे हों आपके पास तो आप क्या करें, बच्चे ना हों आपके पास तो आप इस उपाय को कैसे करें। एक ले लीजिएगा नारियल, एक नारियल सूखा नारियल हो वो ले लीजिएगा, पानी वाला मिले तो मिले, ना मिले तो सूखा नारियल एक ले लीजिएगा। इतनी चीज़ें आपके, एक मुट्ठी जो भी होने चाहिए, यस जो ज़रूर होने चाहिए, एक मुट्ठी जो जो कि राहु का प्रतीक होते हैं, उनका होना बहुत ज़रूरी है। एक मुट्ठी जो आपके पास हो। हाँ, मुझे लगता है ये सारी चीज़ें आपके घर में मिलेंगी, लेकिन जो हो सकता है आपके घर में अवेलेबल ना हो तो ये आपको बाज़ार से मिल मंगवाने पड़ सकते हैं। तो एक मुट्ठी जो भी ज़रूर लेने हैं आपको। ये एक एक मुट्ठी सारी चीज़ें इकट्ठी कर लीजिएगा और एक नारियल लेके एक छोटा पीस काले कपड़े का, आ, कोशिश करें सवा मीटर अगर आपको मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, सवा मीटर ना मिले तो चिंता मत करना, जितना भी काला कपड़ा आपको मिल जाए, जैसा भी मिल जाए काला कपड़ा, महंगा हो सस्ता हो कैसा भी हो, उसमें इस सारी चीज़ को बांध लीजिएगा। बांधने के बाद अब बताती हूँ कि बेटा बेटी हो तो कैसे करेंगे, बेटा बेटी ना हो तो कैसे करेंगे, और इनका इनको फिर आप विसर्जित कैसे करेंगे, यानी कि बाहर कैसे छोड़ेंगे इसको। इन सारी चीज़ों को आप अपने पूजा घर में लेके बैठें बच्चों के विवाह की कामना के लिए कि उनके विवाह में दोष ना लगे। ये सारी चीज़ें आपको ग्रहण दोष अपने भारत में लगेगा उससे पहले कर लेनी है आपको, यानी कि चार बजकर पंद्रह मिनट से पहले इन सारी चीज़ों को आप ले लीजिएगा। <clears throat> बेटा बेटी पास में हो, मदर लोगों के पास में, या बेटा बेटी खुद हो, तो एंटी क्लॉकवाइज सात बार वो बच्चा जो विवाह से परेशान है अपने सिर से वारे या माता उनके सिर से वार दे। पिता कर रहे हो तो भी कोई बात नहीं है, टेंशन नहीं है, पिता भी कर सकते हैं, बच्चों के सिर के ऊपर से वार दे। सात बार एंटी क्लॉकवाइज वार के इस कपड़े को, काले कपड़े को, इसको घर के एक साइड में रख दें, यानी कि या तो दक्षिण दिशा में रखें या घर के किसी भी साइड में एक बार इस चीज़ को रख दीजिएगा। और मान लीजिए बेटा बेटी ना हो पास में तो आपको कुछ नहीं करना, फिर फिर एंटी क्लॉकवाइज कुछ नहीं वारना। आपको उन सारी चीज़ों को जो पोटली एक बनी हुई है उसको अपने माथे से लगाना है सात बार, अपने माथे से सात बार लगाइएगा और प्रार्थना करिएगा भगवान से कि बच्चे के विवाह दोष सारे समाप्त हो जाएं। इस ग्रहण के साथ ही, ग्रहण दोष के साथ ही जो बच्चों की कुंडली में विवाह दोष लगे हुए हैं, ग्रहण दोष लगे हुए हैं, वो सारे समाप्त हो जाएं। और बच्चे खुद हों तो वो खुद भी ऐसा कर सकते हैं, अपने सिर के ऊपर से भी वारें और सात बार माथे से भी छुआ दें उसको। छुआने के बाद इसको रख दें एक साइड में। रखने के बाद <clears throat> अगर तो आपने बच्चे के सिर के ऊपर से वारा है, बच्चे भी सुन लें इस बात को कि उन्होंने अपने सिर के ऊपर से एंटी क्लॉकवाइज इसको सात बार वार लिया है, तो तो इसको आप पानी में विसर्जित करेंगे। आप सुन लीजिए कि आप इसको पानी में विसर्जित करेंगे। अगर आपने सिर के ऊपर से नहीं वारा, माने बच्चे पास में नहीं रहते, माँ ने माथे से छुआ के ही उस पोटली को रख लिया है, तो फिर इसको आप मंदिर में छोड़ सकते हैं। किसी भी मंदिर में छोड़े आइएगा, कोई भी भगवान के मंदिर में अर्पित कर दीजिए, क्योंकि वारने के बाद चीज़ को भगवान को अर्पित नहीं की जाती, वो फिर पानी में विसर्जित की जाती है। और जो चीज़ आप वार लेते हैं, जो आप चीज़ वारते नहीं हैं, माथे से छुआ लेते हैं अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए, उसको आप मंदिर में दान कर सकते हैं। ये सारी चीज़ को आप मंदिर में दान करके आइएगा अपने बच्चों के विवाह, शीघ्र विवाह की कामना के लिए। बच्चे खुद कर रहे हो तो भी यही करें, वो जो मैंने तरीका बताया है इसको करें। आप देखेंगे तुरंत एक तो विवाह दोष समाप्त होंगे और अगले ही कार्तिक, इसी कार्तिक महीने में विवाह तय हो जाएगा। video आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब करना कभी भी ना भूलें। आप भूल जाते हैं इसलिए याद करवाती हूँ। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें। Thanks for watching.